नमस्कार, 36 गड़ का नमबर वन बुलिटिन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ वंतिका श्रवास्तव, 36 गड़ की सबसे बड़ी खबर पर फिलाल चर्चा कर लेते हैं कल से 36 गड़ विधान सबा का बजट सत्र शुरू हो रहा है एक मार्च तक बजट सत्र चलेगा, 9 फरवरी को सरकार 36 गड़ का बजट पेश करने वाली है और इसे लेकर बीजेपी विधायक दल की बैठक भी हुई है इसमें विपक्ष के सवालों के जबाब कैसे देने हैं, इस पर रन्नीती तयार की गई कॉंग्रेस विधायक दल की बैठक भी कल होनी है पूरी ही खबर इस रुपोर्ट के जरी आपको दिखाते है 36 गड़ विधान सभा का बजट सत्र पांच फरवरी से शुरू हो रहा है जो एक मार्च तक चलेगा, बजट सत्र में नौ फरवरी को सरकार बजट पेश करीगी इसलेकर विधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर रवन सिंग ने जानकारी थी 73 बजट सत्र दिणांग पांच फरवरी से एक मार्च 2024 तक आउट की गई है 36 गड़ के सश्टम विधान सभा का या 23 शत्र नव वर्श दोढ़ार 2024 का परबुधान सभा का सत्र है इस सत्र में कई माइने में महतुन होने वाला है प्रदेश की नई सरकार के बजट प्रस्तुत किया जाएगा सरकार के बजट के अनुसार 36 गड़ के विकास की दिशात तै होगी इधर बजट सत्र को लेकर बीज़ेपी विधायक दल की बैठक हुए जिसमें विपक्ष के सवालों के जवाब देने और बजट को लेकर मन्थन किया गया जो कांग्रेश की सरकार ने 36 गड़ को दिवालियेपन के कगार पर धकेल दिया था उन विकट चुनोतियों के बीच में हमारी सरकार अधरनी विष्णोदेव साय जी के नेत्रित में नई बजट वर्स 2024 के लिए प्रस्टूत हम लोग करेंगे और इसमें निश्चित रूप से मोधी जी की गरंटी एक बड़ी प्रात्मिक्ता के रूप में सामने आएगी गड़ सरकार का बजट पेश करेंगे 12 और 13 फरवरी को बजट पर चर्चा होगी वहीं 14 से लेकर 26 फरवरी तक विभाग वार अनुदान मांगों पर चर्चा की जाएगी ब्यूर रिपोर्ट न्यूज 18 मद्रप्रदेश 36 गड़ तो बजट शर्चा को लेकर हमने पूरी जानकारी आपको देखे और क्या कुछ चर्चा का विशह रहने वाला है इस पर हम जानकारी ले ले लेते हैं सही कि यूगल तिवारी मार साथ लाइव जोड़र नंकमरों करेंगे यूगल बताईगा तमाम ऐसे मुद्दे जसे लेकर पहली बार सरकार फेज करेगी चुकि कई सारे नए चहरे इस बार मंत्री मंदल में भी शामिल हैं एक नए वित मंत्री के तौर पर आप ओपी चौधरी को भी बजट पेश करकर देखने वाले हैं कौन-कौन सी खास बात फेज बहँ बताया गया है कि की दो को किसे उठाना है और जब सरकार की प्रतिक्रिया रहेगी जब जब जवाब देते रहेंगे तो उन्हें किसे तरह से वहापर सदल में रहना है तमाम बातों को गूर है महाँ पर उन्हें सिखाया गया है और इसके अलावा जब संसर्दी कारिया मंतरी बिजमोन अगवार से बात चीत हुई तो उन्होंने कहा है कि पूरवर्ती सरकार के जो भरष्टाचार के मुद्दे हैं उसके ही सबसे अधिक सवाल आएंगे क्योंकि अभी जो बिश्रु देवसाय की जो सरकार है वो अभी पहली चुनाओ जीत करके आई है पांस सल बाद तो उनके कहना यह है कि जो राज सरकार के खिलाप ऐसे कोई उतने बड़े मुद्दे नहीं है और सबसे बड़ी बात यहीं है कि जो है नौ फरवरी को जो बजट है उपेश किया जाएगा तीसरे वित्मंतरी के रूप में ओपी चैओधृ बजट है ऊपेश करेंगें और ओपी चैओधृ जो आपतार पर कहा है कि जो ये बजट जो आ रहा है 36 गड़ का वो अभिजीत मूर्थ में आ रहा है मतलब एक अच्छा बजट होगा सुसासन के लिए समय बजट होगा बिज़ लगता है कि कॉंग्रेस तयारी कर रहे होगी कि मैनिफेस्टों को लेकर जरूर घेरा जाए बहुत शुक्री आपका फिलाल यूगल ये जानकारी साजा करने के लिए और इदर 36 गड़ में बीज़ोपी कॉंग्रेस दोनों ही दल लोकसभाज चुनाओ की तयारियां भी कर रहे है एक तरफ राइपूर में आज बीज़ोपी ने रणीती पर मंथन किया दूसी तरफ दिली में कॉंग्रेस स्क्रीनिंग कमिटी की बाठक भी हुई है क्या कुछ हुआ है दुनों ही बाठकों में दिखाते हैं राइपूर में लोकसभाज चुनाओ को लेकर बीज़ोपी क्लेस्टर की बाठक वी जिसमें लोकसभाज चुनाओ की रणीती पर मंथन हुआ बीजेपी प्रतेश रत्यक्ष किरन सिंग्देव ने कहा हर लोकसभा क्षेत्र, विधान सभा जिलों और मंडलों में हमारी योजना का क्रियानवन निचले स्तर तक करना है साथ फरवरी से प्रदेश में गाउं चलो भ्यान चुरू होगा वहीं प्रत्याशी चुयन को लेकर प्रतेश रत्यक्ष ने कहा कि राष्ट्रे नेत्रत्वे के देशान दुदेश पर योजना के नुसार प्रत्याश्य का चुयन करेंगे वहीं दूसरी तरफ दिली में कॉंक्रस इसकुरीनिक कमिटी की बाठक होई जिसमें प्रत्याश्य के नामों पर मंतन हुआ विसमें 36 गण में लोगसभा की सभी 11 सीटों पर नामतै हो गए है इन नामों पर अंतिम फैस्ता CEC की बाठक में होगा तो एक तरफ विदांसभा चुनाओ में हार का दर्द जेल रही कॉंक्रेस लोगसभा चुनाओ में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती और लोगसभा चुनाओ से इस दर्द पर मरहम लगाने की कोशिश में है दूसरी तरफ बीजोपी जीत के उत्साव में होश नहीं कवाना चाहती लोगसभा चुनाओ में भी जीत का पर्चम लहराने के लिए जी जान से जुठी है ब्यूरो रुपॉर्ट न्यूसेटी चतीजगण में महतारी बंदन योजना को लेकर सियासत चुरू हो चुकी है कॉंक्रस को लेकर बीजेपी पर निशाना साथ रही है प्रदेश रदेख्ष तीपक वैच ने कहा कि इस योजना में लाको महिलाओं को लाब नहीं मिलेगा बहुत से ऐसे जहां तक सविधा कर्मचारी के परिवार तक का लाब नहीं मिल रहा है वो सविधा कर्मचारी जो अपनी हक के लिए लड़ाई लड़ रहे है उसके बाद आप पेंसंदारी माता बहनों को भी आप कवटोती कर उस पे आप मतले जितना लाब मिलना चाहिए इस प्रदेश के माता बहनों को इस योजना से लाब नहीं मिलेगा वहीं कॉंग्रेस के आरोपों पर पलटवार करते हुए डिप्टी सीम अरुन साह ने कहा कि आईकर दाता, शासिके करमचारी, विधायक सांसर्थ, पूर्वे विधायक, पूर्वे सांसर्थ, मंडलायो के अधिक्षों को योजना से बहार रखा गया है योजना में वास्तविक और जरुतमंद लोगों को ही लाब मिलेगा कांग्रेस पार्टी को वादा खिलापी के आरोप लगाने का कोई अधिकार नहीं है कुँए पास साल में केवल उन्हों ने वादा खिलापी की है हमने जो वादा कहा है एक-एक वादा अप्छर सब पूरा कर रहे है तो लोगसबा चनाओ की बेला है कॉंग्रेस बीजपी एक दूसरे पर निशाना साधने का कोई मौका नहीं छोड़ना चाते कॉंग्रेस महतारी वंदन योजना को लेकर हमला बर है दूसरी तरफ बीजपी कॉंग्रेस पर भार करने से चूप नहीं रही और 36 गड़की सरकार ने किसानों को बड़ी राहा देते हुए धान खरीदी के तारीक को चार फरवी यानि के आज तक के लिए बढ़ाया और आज धान खरीदी का आखरी धिन इसे लेकर खाद मत्री दयालदास बखेल ने कहा कि आज 144 लाक मेट्रिक टन धान खरीदी हो पाई है लक्ष से जादा रही है धान खरीदी कॉंग्रेस सरकार की दौरान पीड़ेस घोटाला जो हुआ उसे लेकर भी कहा कि जाच चल रही है 36 गड़ में रिकार्ट टोर धान खरीदी हुई है कितना लक्ष से अधीक खरीदा है अप लोगों ने लक्ष से अधीक धान खरीदी हुआ है तेस साल क्या है आज धान खरीदी का अंतीम दिवश है बसे लगभग 130 लाक मेट्रिक टन का था एवरेज खरीदी का अनमान था और उससे भी कहीं ज्यादा अभी तक के जो रिकोर्ट आया है उसमें 144 लाक मेट्रिक टन का खरीदी का सूचना भी मिला है और आज अंतीम दिवश हो जाएगा उठाओ को लेकर के कोई दिशा निर्देश उठाओ तो चल रहा है उठाओ में भी कोई सिकायत नहीं हम तो 28 फर्वरी तक के पूरा भान उठाओ करा लेंगे ऐसा हमारा विपक्ष में थे तो राष्टी ने तब यहां पर आया थे पीडियेज गडबडियों को लेकर के सिकायत हुए थी अभी आयटी की छापे हैं पूर्व खाद मंत्री के हां भी छापा चल रहा है तो क्या लगता है कि उन गोटालों की भी जांच होगी पहली बाद तो मैं पूर्व में नहीं था ने इससे पहले जो कांग्रेस की सरकार थी वो मैं उनकी बात तरहा है कांग् में जो पूर्व घोटाला हुआ है उसकी जाच है वो अभी जारी है और आगे भी जाच की जाएगी केमरा पर सब राजें चोधरी के साथी गलतिवारी मुझे के रायपूर चापूर पूर मत्री अमजीद भगत का जहां पर पांचवे दिन भी इनके ठिकानों पर कारवाई चली है रायपूर में इंकम टैक्स के अधिकारी पहुँचे इनके ठिकानों पर दस्दावेस खंगाली अमबिकापूर में भी अमजीद भगत के ठिकानों पर करीबियों पर रेट पड़ी पांचवे दिन अब जाकर ये कारवाई ठत्म हुई है आएकर अधिकारी की टीम यहां से रवाना हो गई है अमजीद भगत पर आईटी की कारवाई को कॉंग्रस ने बदले की कारवाई बताया दीपक बैच कह रहे थे कि बीज़पी बदले की भावना से काम करती है एटी सिर्टाई और आईटी के जरीए सर्कार को बदनाम करने की कोशिश हो रही है क्योंकि उनको पता है एटी इंकम टेक्स मादियम से सरकार को बदनाम करने का प्रियास किये विधान सबाचुनाओं से पहले अब लोग सबाचुनाओं सामने है तो हमारे कंग्रेस के नेता और हमारी कारेकरताओं को सेंटरल के एजनसी और राजसरकार ये दोनों मिलकर डराने का काम कर रही है मतलब समझ लीजिए कि 36 गर्वे भारती जनता पार्टी लोग सबाचुनाओं को लेकर कितनी डरी हुई है